आई आर सी बीसी बड़े दिनमादी स्टोक एक्षिन में आया रेडार पर आयर वजे इसलिए कि रिजल्ट आये अब रिजल्ट आये तो शेयर की चर्चा तो होगी रिजल्ट के बाद अब मूर बदला बदला सा है बटा बटा सा है कुछ लोग हैं बलिश तो कुछ कहते कि न आयार से टिस तुम से न हो पाएगा तो आए वरुन तयार नुपुर तयार बताने के लिए बुल वर्सेज बेर वरुन करें शुरुआत आये अच्छे फंडमेंटर्स सबसे वड़ी बात किसी वी स्टॉक को या फिर किसी की कंपनी को चूस करने के लिए यह होते हैं और इ 155% के आसपास की बड़ोतुई जो स्टेट तीर्थ से आया आती है कमतिगी उसमें भी 155% के आसपास की बड़ोतुई के लिए जो है उसमें 50% के आसपास की बड़ोतुई है लेकिन यार दखेगा पिछले साल इसी कौटर में अगर आप देखते तो वो 2S सीट जो है ना उ सिजनली वीक क्वाटर में अच्छे नतीजे थे इसके लिए मुझे स्टॉक पसंद है बिल्कुल फंडमेंटल डिसार करते कंपनी कैसी है अच्छी थोड़ी सी खराब लेकिन अगर आपके कैटरिंग के एक्सपेंसेस बढ़ते ही रहेंगे तो मार्जन पे तो दबाव बन में भी सिफ 34% के मार्जन से एक्सपेक्टेशन 36% की थी इंटरनेट टिकेटिंग का जो रेविन्यू उसमें लगाता कमजोरी बनी हुई है मार्जन भी किरें सेग्मेंट में तो तो बड़े सेग्मेंट से अगर वहां पर मार्जन का दबाव है तो कैसे सूतरेंगे मार्ज देखिए ये कंपनी एक मोनोपोली विजनस चलाती है इनके सामने कोई है नहीं माजिन्स तो जब ट्रे बढ़ा लेंगे तो उसमें कोई दिक्केत की बात है नहीं कॉंपेटिशन जीरो है आप मानके चलेगा और साथ यारत ये कंपनी जो है दूसरे कारोबार में विस्तार जो है वो कर रही है लेल नीर आपको याद होगा जब बंद हुआ था कोवेट के चलते उसके बाद कितना हला मचाता लेकिन उसमें भी मैनिफेक्ट्रिंग सेटप जो है कंपनी कर रही है उस कारोबार को भी कंपनी बढ़ा रही है तो लगातार विस्तार की योजना है जो ह सरकारी कंपनी ना 62% का स्टेक है और जिसके चलते लगातार विवादों में रहती है आपको अगर याद हो तो मैं बता दिते हो ऑक्टोबर 2021 में बहुत बड़ा नोटिफिकेशन आया था कि पचास परिसेंट की करनें चुछ फीस होती है वो शेर करनी होगी आपको गवर्म पारी कंपनी जिसने आई पे उसे अब तक पाच गुना रिटन दिये हैं कोई नहीं है और वो है आयार सीटी सी कहिना कि इस तक अबरोसा जो है वो निवेशकों को इस काउंटर पे था इसके इस काउंटर ने रिटन दिये है नो डाउट अपने 50 विक हाई से अगर आप दे नीचे ट्रेट कर रहा है उसका रीजन में आपको बता देती हूँ क्योंकि अगर वन्दे भारत की टिकेट मुझे 4,500,000 डाइनेमिक प्राइसिंग पर मिलेगी तो मैं इंडिको से फ्लाइ करूंगे क्यों अपने 18-20 गंटे इन्वेस्ट करके मैं ट्रेन की ट्राइवल देखे तो दूसरे रेलवे कंपनियों से काफी प्रीमिम पर ट्रेट करता है और वे अनल टीटा कर वेगन सबकी बात करें तो यहां पर भी आपको वाल्यूएशन का कंफट नहीं दिख रहा है इसले शायद पिटा हुआ है ऐसा है ना कि बंदे भारत तो फिर भी फूल जा है काफी हीटिट अर्गुमेंट से दोनों पक्षो ने अच्छे पॉइंट से पॉइंट बहुत महेंगा है था है इतना भी महेंगा नहीं थी लेकिन नॉमल जो आपकी इस लिपर या फिर बाकी टिकित होती थी उस से कंपरेटिव बहुत सब्सक्राइब करें वह यूरोप जितना जल्दी बुक करोगे तनी आपको सस्ती मिलने की चांस है ऐसा है वंडरफुल ये भी अच्छे बात है तो आई आर सी टी सी बड़े कड़क दोनों की तरव से पॉइंट सर्क और वितरक आते वह दिखें तो कुनाल जी से जज्जमेंट लिया जाए कुनाल जी आर य जाज बनने का मौका मिल रहा है तो छोड़ूगा निया जी बिलकुल जाए दीजे अफला तून डीसिजन वापस से ताकत चार्ट्स पर देख रही है तो मैं तो इस पक्ष में हूँ कि वापस से इसके अच्छे दिन आएंगे और ये जो वरुन ने तरक दिये मैं पूरी तरह सहमत हूँ मुझे लगता है आने वाले समय में और उपर के लेवल्स आयर सी टी में देखने है कुबिल और सी टी सी ये आपके लिए कुनाल जी की तरफ से भी रहे और हम तो देखी रहे हैं दोनों तरफ के तरक वरुन और नपूर के तरफ से आते हुए